Hello friends, welcome back to my channel. मैं dr priyanka yadav और आज हम बात करेंगे गर्मियों में क्या mango खा सकते हैं, pregnancy के दौरान mango खाने से क्या हमें अंदरूनी बॉडी हीट ज़्यादा होगी। स्पेशली पहले तीन महीने में ऐसा बोलते हैं कि नहीं खानी है वरना बच्चे को नुकसान होके वो निकल भी सकता है, और वो गर्म पड़ती है तो बॉडी में आपको, अ, बॉईल कर देगा, पिंपल कर देगा, हीट प्रोड्यूस करेगी, तो वो नहीं लेनी चाहिए pregnancy के दौरान। तो क्या वो सच है? जी बिल्कुल नहीं। देखो mango जो रहती है वो वहाँ पे बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी pregnancy के दौरान। अ, हाँ, लेकिन उसको खाने का तरीका थोड़ा बदलना होगा। हम आज आपको एक टिप बताएंगे, यदि उस तरह से खाएंगे तो mango आपको कोई गर्म नहीं पड़ेगी। आ, कुछ चीज़ें फॉलो करनी है, वो करने से mango के फ़ायदे मिलेंगे और उसके जो साइड इफ़ेक्ट है वो निकल जाएगी। तो mango खानी क्यों चाहिए? देखो उससे अंदर सबसे ज़्यादा मात्रा में फाइबर रहता है, तो कॉन्स्टिपेशन में भी आपको ये हेल्प करेगी। दूसरा रहेगा फोलिक एसिड। तो डेली नीड जो रहती है फोलिक एसिड की, उसमें से 50% फोलिक एसिड एक mango में से मिलेगी आपको। तो बहुत अच्छा सोर्स है फोलिक एसिड का। और फोलिक एसिड pregnancy के दौरान आपके बच्चे के ब्रेन डेवलपमेंट के लिए, ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फोलिक एसिड रहेगा। विटामिन ए सबसे अच्छा है, विटामिन ए का सबसे अच्छा सोर्स है mango. तो विटामिन ए से आपके बच्चे की आई साइट भी अच्छी होगी, आई हेल्थ अच्छी होगी, उसकी स्किन अच्छी रहेगी। स्किन की बात करें तो विटामिन सी भी है। हर लेडी चाहेगी बच्चा उसका गोरा है, उसकी स्किन हेल्दी आए, तो विटामिन सी वहाँ पे भी हेल्प करेगी। और ऑल ओवर आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ाएगी, बच्चे की इम्यूनिटी बढ़ाने में भी विटामिन सी हेल्प करता है। सोडियम है जो ओवरऑल आपके अंदर जो वाटर रिटेंशन रहता है वो अच्छा रखेगा। जो यदि आपको बहुत ज़्यादा स्वेलिंग की बॉडी सूजी सूजी रहती है उसको बैलेंस रखेगा। आपको पाँव में अचानक से दर्द हो जाता है, नस खिंच जाती है, या सोते हुए पाँव में आपको वहाँ पे झंझनाहट रहती है, तो ये सब भी कम करेगा। पोटेशियम है वो भी आपके अंदर, अ, बैलेंस करेगा सब चीज़ों को। तो यहाँ पे सोडियम पोटेशियम का बहुत अच्छा सोर्स है mango, तो वो फ़ायदा करेगी। विटामिन बी सिक्स है जो आपके नर्वस सिस्टम के लिए, आपके बच्चे के नर्वस सिस्टम के लिए बहुत अच्छे से फ़ायदा करती है। फिर इसके अंदर आयरन रहेगा जो एनीमिया नहीं होने देगा। तो फ़ायदे बहुत ज़्यादा है, लेकिन फ़ायदे तो उसका मतलब ये नहीं कि आप जितनी चाहे इतनी खा सकते हो और जैसे खाए चाहे इतनी खा सकते हैं। देखो आपको फ़ायदा कब मिलेगा, जब वहाँ पे आप उसको मॉडरेट अमाउंट में खाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। डेली की एक या दो mango आप खा सकते हैं, लेकिन एक बात ये ध्यान में रखनी है, जब भी आप mango खाएं mango को, आम को आपको खाने के दो घंटे पहले पानी लेना, नॉर्मल आपको टेप वाटर लेना है और पानी के अंदर जो mango खाने वाले हो उसको भिगो दो। ये सब कर सकते घर में, ऐसा नहीं कि प्रेग्नेंट लेडी, सबको ये वहाँ पे हैबिट बनानी चाहिए। यदि आप अपने घर में दादी या बड़े लोग होंगे तो ये बोलेंगे कि आम को आप पानी में भिगो देंगे तो उसके अंदर से जो उसकी गर्मी रहती है, हम बोलेंगे आप गर्म पड़ता है, वो नहीं होगा फिर। तो आम को भिगो दो, फिर बाद में आपको आम खाना है तो आपकी बॉडी में गर्म नहीं होने देगा। और यदि आप गरम मसाले खाते हैं, जैसे गार्लिक है, जिंजर है, गरम मसाले है, ये सब चीज़ों को डाइजेस्ट करने के लिए बॉडी में ज़्यादा एनर्जी चाहिए, वो एनर्जी के चलते बॉडी में हीट डेवलप होती है। आप कोई नॉन वेज खाएंगे या गरम मसाले वाली चीज़ें खाएंगे तो आपको बॉडी हीट अंदर से फील होगी, क्योंकि वो सब ऐसे रहते हैवी, जो आप जंक फूड भी है वो सब कैसे डाइजेस्ट करने में बॉडी को ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत रहती है, इसीलिए वो हीट प्रोड्यूस होती है ऐसा लगता है। mango को डाइजेस्ट करने में ऐसे कोई ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत नहीं है, तो mango इस तरह से गर्म नहीं पड़ेगी। लेकिन जैसे मैंने बताया मॉडरेट अमाउंट में खाना है, डेली के एक दो खा सकते हैं और खाने से एक दो घंटे पहले उसको पानी में भिगोना है। अब हमारी जनरेशन क्या बोलेंगी कि पहले फ्रिज नहीं था इसीलिए पानी में भिगोते थे ताकि वो गर्म की जगह पर ठंडी हो जाए, ठंडे पानी में इसलिए भिगोते थे। लेकिन अभी फ्रिज है तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो ऐसा नहीं है, वो अंदर की हीट को कम करने के लिए रहता है, अंदर के जो टॉक्सिन को कम करने के लिए रहता है। और अभी तो केमिकल भी कितने हैं उसको पकाने के लिए, तो आप उस तरह से mango खाएंगे कोई दिक्कत नहीं आएगी। प्लस आपको फ़ायदे मैंने बताए <clears throat> बहुत सारे फ़ायदे आपको मिलने वाले हैं। तो video में फिर भी आपको कोई क्वेरी रही हो, कुछ आपके क्वेश्चन रहे हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं, या फिर हमें आप Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे Q and A live sessions होते रहते हैं। तो video अच्छा लगे तो उसको शेयर ज़रूर से करना, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों को ये रहता है कि pregnancy है तो mango नहीं खा सकते, लेकिन एक्चुअली वो दोनों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। तो video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अभी तक Garbh Guru को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, ऐसे ही नए वीडियोस के साथ हम आते रहेंगे। तो चलिए फिर मिलेंगे नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.